हाय दोस्तों, यूपी का नया बजट सत्र शुरू हो गया है और कई लोगों की आशा थी कि जो UPTET/SUPER TET है, यानी कि शिक्षा है, शिक्षा भर्ती है, इससे संबंधित कुछ चर्चाएं होंगी या इनडायरेक्टली पता चलेगा। तो क्या super tet की वैकेंसी नहीं आएगी, क्योंकि बजट में जो है इस पर डायरेक्टली कोई बात नहीं की गई है। तो इस पे आज हम लोग बात करने वाले हैं। पूरे वीडियो को अंतिम तक देखिएगा किसी निष्कर्ष से पहुंचने से पहले, है ना। तो बजट के वीडियोस या बजट के जितने भी चीजें थी उसको मैंने भी बहुत अच्छे से देखा। तो बजट में जो है मेनली आप भी सुनिए,
छह लाख नब्बे हजार दो सौ बयालीस करोड़ तैतालीस लाख के बजट में जनता के लिए कई बड़े ऐलान किए गए, जिसमें इंफ्रास्ट्रक्चर से लेकर महिला, शिक्षा, किसान, युवाओं समेत तमाम सेक्टर्स के लिए सरकार ने अपना पिटारा खोल दिया।
योगी जी का बजट बना है यूपी की खुशहाली का।
बजट में सभी वर्गों और सभी सेक्टर्स का संतुलन देखने को मिला है।
इसमें कहा जा रहा है कि सभी वर्गों का ध्यान रखा गया है।
मसलन हर जिले में मेडिकल कॉलेज खुलेगा, वाराणसी गोरखपुर मेट्रो के लिए 100 करोड़ का प्रावधान है, छात्र छात्राओं को टैबलेट और स्मार्टफोन दिए जाएंगे, स्वास्थ्य मिशन के लिए बारह हजार छह सौ इकतीस करोड़ रुपए का प्रावधान है, सड़क और पुल निर्माण के लिए इक्कीस हजार एक सौ उनसठ करोड़ बासठ लाख रुपए का प्रावधान है। मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के लिए 1050 करोड़ रुपए, यूपीआईटी और स्टार्टअप नीति के लिए 60 करोड़ रुपए, डिफेंस कॉरिडोर योजना के लिए 550 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। पूर्वांचल में विशेष योजनाओं के लिए 550 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे।
तो ऐसे ही अलग-अलग जो योजनाएं हैं, अलग-अलग जो प्लान है उसके बारे में बोला गया है। शिक्षा से संबंधित एक ही बात बोली गई कि बच्चों को टैबलेट और जो वो लैपटॉप इत्यादि है वो प्रोवाइड किए जाएंगे, है ना। वैकेंसी से संबंधित या शिक्षा में नियुक्ति से संबंधित ऐसे कोई बात नहीं हुई। तो अभी काफी लोग ऐसा मैंने देखा बच्चे पैनिक हो रहे हैं या वीडियोस बना रहे हैं कि super tet की वैकेंसीज नहीं आएगी क्या, UPTET की वैकेंसीज नहीं आएगी क्या, इसके बारे में कोई चर्चा नहीं हुई। दोस्तों, कोई भी जो बजट आता है उस बजट में जो एक लमसम किस डिपार्टमेंट में कितना खर्च है उसकी बात यहां पर की जाती है। ये जो इनका अपना एक्सपेंस है, बजट मतलब कि हम कितना एक्सपेंस करेंगे, है ना। टीचर रिक्रूटमेंट निश्चित रूप से एक उनका अपना एक शिक्षा से संबंधित या वैकेंसी से संबंधित चीजें, तो वैकेंसी की बात यहां पर डायरेक्टली नहीं होती है कि जैसे मान लीजिए कोई पुलिस कांस्टेबल की वैकेंसी है या टीचर की है, तो वो वैकेंसी की बात नहीं होती। पहली बात तो ये क्लियर। बहुत लोग मैं देख रहा हूं वीडियोज में बजट से जोड़ रहे हैं इन चीजों को। ठीक है, बजट से जोड़ना एक हद तक उचित है क्योंकि अगर इस सत्र में उनका ये टारगेट में है तो वो रहेगा, लेकिन इससे आप ये अनुमान नहीं लगा सकते हैं कि super tet की वैकेंसी नहीं आएगी। मैं देख रहा हूं लगातार काफी लोग बोल रहे हैं अब super tet नहीं आएगी क्योंकि बजट में, ऐसा नहीं है। सरकार इस साल निश्चित रूप से super tet करवाएगी। आपको याद होगा जो भी आप लोगों ने पहले भी देखा है, कोविड के बाद से जो भी चीजें हम लोगों ने बोली है, स्पेशली कई पॉइंट पर मैंने आपको डिस्कस किया था और वो चीजें हो रही हैं।
उस टाइम पर लोग वीडियोस में काफी बात बोल देते हैं, इवन आपको नहीं पता है, ये नहीं पता है, वो नहीं पता है, काफी चीजों पे बोल देते हैं। ये CTET में भी, भी हुआ। नॉर्मलाइजेशन को लेके मैं जब आ, क्या कहते हैं CTET का क्लेरिफिकेशन आया उससे पहले ही मैं बोल रहा था कि आपको यहाँ पर जो है लॉजिक नहीं बनता है नॉर्मलाइजेशन करने का। ऑल्दो कहीं ना कहीं प्रैक्टिकली सोचे तो वो करेक्ट है, लेकिन CTET के हिसाब से सोचे तो मेरिट वो बनाता नहीं है, तो उस हिसाब से नॉर्मलाइजेशन वो नहीं करेगा, ऐसा मुझे पहले से ही लगता था। आपको याद होगा कि पहले से ही मैंने इस पर वीडियोस बनाए और बहुत सारी चीजों को लेकर, जैसे आगे कब एग्जाम होगा उस सब पर भी कई बार क्या होता है कि मनोनुकूल बात नहीं होती है तो बच्चे एकदम नाराज हो जाते हैं। लेकिन देखिए यूपी में आपको इस बार कंप्लीटली ये बात बोल रहा हूं कि 2023 में उनको एग्जाम कराना ही कराना है। और इसका कारण आप सिंपल जान लीजिए, ट्रेंड देखिए, पिछले साल भी जो आपका इलेक्शन था उस इलेक्शन के ठीक पहले कराएगा। आप एक बार सोचिए कि कोई भी सरकार अभी तुरंत आपको मतलब इलेक्शन से एक साल डेढ़ साल पहले या एक साल पहले क्यों करा देगा, एकदम ठीक पहले कराएगा। 2023 के लास्ट सब में आपको super tet होगी, क्योंकि उससे पहले UPTET कराएगा। तो अभी वो super tet नहीं करा सकता है, पहले वो UPTET कराएगा फिर super tet कराएगा। और वो जो भर्ती होगी, देखिए हर सरकार की अपनी कुछ ना कुछ जिज्ञासा रहती है। आप एक बार पिछले साल चले जाइएगा ना तो आपको समझ में आ जाएगा कि जो जिस समय पर वो सत्र लास्ट हो रहा होता है उस टाइम तक वो चीजें फाइनल होती है, ताकि एक बड़ी मात्रा में जो उनहत्तर हजार वैकेंसीज है या जो बड़ी मात्रा में लोग हैं जिनको जिन्होंने अप्लाई किया है, आपका सिलेक्शन हुआ नहीं हुआ, लेकिन उनकी एक मर्सी होती है, उनका एक सहानुभूति होता है सरकार के प्रति। तो ऐसा तो आप नहीं बोल सकते कि वैकेंसी नहीं आएगी। ये बजट सत्र है, इस पर अलग अलग चीजों पर चर्चाएं होंगी और उस सत्र में कहां कहां वैकेंसी अलग चीज है, रिक्रूटमेंट अलग चीज है। अब मान लीजिए कि इस पे इतना इन्वेस्ट करना, उस पर उतना इन्वेस्ट करना, वो अलग चीज है। हो सकता है उसमें डायरेक्ट वैकेंसी की बात नहीं हो, लेकिन जो आपका पार्टिकुलर super tet है वो निश्चित रूप से आएगा। पहले UPTET आएगा। मेरे हिसाब से अगर आप देखिएगा तो अगले दो महीने के अंदर आपको UPTET की वैकेंसी देखने को मिल जाएगी। और उसके बाद जैसे कि अगर मान लीजिए कि मार्च से अप्रैल तक UPTET की वैकेंसी होगी, जून जुलाई में आपको UPTET हो जाएगी, फिर अगस्त सितंबर के में आपको सी super tet आके दिसंबर जनवरी सब में super tet हो जाएगी। मेरा जो अंदाजा है वो यही रहेगा। और एक और चीज ध्यान रखिएगा, जैसे ही वैकेंसी आई उसके बाद ऐसा तबाही में समय बीतेगा कि आपको पता ही नहीं चलेगा कि कैसे बीत गया और क्या करना है। केवीएस वाला सेम चीज हो रहा था, जब बच्चों को मैं बोल रहा था, पिछले वीडियोस हमारा देख लीजिए, तो बच्चे ये अरे आपको ऐसे तीन साल से हो रहा है, बोल रहा है, सब बोल रहा है। अरे कुछ तो बात होता है जो हम आपको बताते हैं, कुछ रीजन होता है जो हम आपको बताते हैं। अगर दो महीने या डेढ़ महीने बाद आपको UPTET आ गई, फिर आप ऐसे धरफड़ी में हो जाएंगे कि आपका पता नहीं। आप इसलिए मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप सब लोग लग जाइए और किसी भी भ्रम में मत रहिए।
अभी क्या हो गया है हमारे वीडियोस में, हमारे दुनिया में, YouTube में खास करके, कि सच्ची चीजें पांच परसेंट है और अफवाह की चीजें व्यूज के लिए पंचानवे परसेंट है। इन सबसे थोड़ा दूर रहिए, कभी भी लॉजिक अपना लगाइए, अपनी बुद्धि लगाइए। और आप ये जान लीजिए कि यूपी में सरकार, और अगर आप इंटर अंदर जाके देंगे देखेंगे बहुत वैकेंसीज है, बहुत सीट खाली है, तो उनको कराने ही के करानी है। वो सरकार मतलब क्या बोलिएगा, सरकार तो चलिए बहुत रणनीति करती है, एक कोई भी छोटा आदमी भी ये बात जानता है कि अगर सरकार वैकेंसी नहीं निकालेगी तो उनको इलेक्शन पे बहुत बुरा प्रभाव पड़ेगा, इसलिए ऐसा वो कर ही नहीं सकती है अपने फायदे के लिए ही, लेकिन वो वैकेंसी जरूर निकालेगी। आप समझ रहे हैं बात ना, नहीं तो उनकी सरकार नहीं बन पाएगी। इस, इस लेवल पे लोग हैं, इस लेवल पे वैकेंसी है, इस लेवल पे मास लोग जुड़े हुए हैं, सबसे ज्यादा शिक्षक भर्ती से लोग जुड़े हुए हैं। तो UPTET/SUPER TET जरूर आएगी, ये आपकी से ज्यादा उनको जरूरी है। मेरा ये सेंटेंस इस मोमेंट पे ध्यान रखिएगा, आपसे ज्यादा उनको जरूरी है UPTET/SUPER TET लाना, और super tet से पहले वो UPTET कराएंगे। आयोग की जहां तक बात है तो अभी आयोग का जो गठन है वो प्रोसेस में भी कंप्लीटली सारा जो सिस्टम है वो बनने में समय लगेगा, तो वो लगेगा पंद्रह दिन एक महीना, उसके बाद आपकी वो नया आयोग इसकी आपको पता है करेगा। रूल्स वगैरह भी है, क्योंकि UPTET की भी मार्क्स अगर वो लोग काउंट करते हैं वन फोर्थ जो अगर वो लागू होता है तो फिर वो भी आपको कंसिडर होगा, उसके लिए UPTET होगा। और क्योंकि आप जब मार्क्स कंसिडर कर रहे हैं तो एक बार तो UPTET आप कराएंगे, तो सभी लोग इसका, जो भी लोग चाहे CTET वाले बच्चे हैं, आप भी UPTET दीजिएगा, ऑल्दो CTET पर मान लीजिए अलाउ करता ही है, लेकिन फिर भी आप मार्क्स बढ़ाने के लिए UPTET जरूर दीजिएगा, जिसके बेसिस पर हो आप वहां पे अपना अप्लाई करिएगा super tet में। तो तैयारी शुरू कर दीजिए। आज जो लोग UPTET किए भी हुए हैं, CTET किए भी हुए हैं, इस बार लग जाइए, क्योंकि UPTET की भी बहुत सारी चीजें आपको super tet में काम आती हैं, और जो नई चीजें होंगी वो उस टाइम ड्यूरेशन में आप कर लीजिएगा। तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, वैकेंसी की आपसे ज्यादा सरकार को जरूरत है, वैकेंसी जरूर आएगी और आप सभी लोग बढ़िया से इसमें अपना पार्टिसिपेशन करिएगा। All the best. और बजट सत्र हो रहा है, ये हो रहा है, इसमें नहीं बात हुई, उसमें नहीं बात हुई, ये मत सोचेगा कि सरकार के दिमाग में नहीं है। सरकार को पता है कि लाखों लोग इससे जुड़े हैं और अगर ये नाराज हो गए इलेक्शन से पहले तो गड़बड़ हो जाएगा। लेकिन वैकेंसी एकदम इतना जल्दी तुरंत नहीं आ जाएगी ना, ऐसे सब चीजें आएंगी कि इलेक्शन के ठीक पहले तक नियुक्ति हो, ताकि वो एक फ्लेवर बना रहे, सरकार के प्रति एक सिंपैथी बना रहे। ये सिस्टम हर साल, पिछले साल का अपडेट एक बार देख लीजिए, कब इलेक्शन था, कब सरकार ये हुई और कब टीचर रिक्रूटमेंट हुआ, तो आपको सब चीजें समझ में आ जाएगी। हर स्टेट का यही है, तो इसमें कुछ ये नहीं है, आपके लिए फायदेमंद है, लेकिन बस यही है कि कंपटीशन बहुत ज्यादा होगा, इसलिए पढ़ना शुरू कर दीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे डेली क्लास के लिंक दी हुई है, मैं डेली दस बजे आपको पढ़ाता हूं। चाइल्ड डेवलपमेंट है, पेडागोजी है, साइकोलॉजी है, टीचिंग मेथोडोलॉजी है, सब कुछ से जुड़ी हुई आपको चीजें मैं करवा रहा हूं। आप जरूर मेरा डेली क्लास करिए और thank you very much. पूरी निःशुल्क क्लास है, आप जरूर करिए और तैयारी करिए। बाकी अपडेट के लिए आप मेरे साथ बने रहिए। Thank you very much.